पाना दादियूं सुचियूं मेडम सलबत असकरी सहभा मैं आपको वेलकम कहूंगी आसलाम अलेकूं वालेकूम असलाम के बालत सुच्रों आपको स्पार्य का झाहिए और मौशिराती यह जो हमारे बिगाड़ पैदा हो रहे हैं इन सब को आप कैसे देख रही हैं। अपर बिगाड़ पैदा हैं। इस अपर बिगाड़ पैदा हैं। कुझ सुवालाद है ते उसे अर्द माश्रीए में हमारे आजाने के उसे लोगों के उसे अर्दी आफ़ता को चलो नहीं यह हुई है लेकिन सहजीद के जारे में रहें रहते हैं उनको आते हैं हमारी जो सेंटी हैं, हमारी जगाफ़ देखें आप सिंट्या, बले जिस्तान पंगा, आप सब जज़ा, आप सो में और तेंगी पूरा धर चलाती है, पुरे खांदान को चलाती है, तो बिल्कुल एडिकेशन ही नहीं होगी, बिल्कुल जबर दस मेंड़ मेरा एक सवाल है, क इस वक्त ये जो फील्ड है, वो किस तरह के से काम कर रही है, और ये जो डिफरेंस हैं, कि एक लोग होटलों पे बेट के अपने आपको दबवाते हैं, सर दबवाते हैं, तेल लगवा रहे हैं, उसमें और फिजियो फूरापी में डिफरेंस कितना है, और हमेशा हमने ये यह वो कारमद हो सकता है और उसमें हमारे नुकसानात क्या हैं जो अनएजुकेटिड लोग बेटके बाहर तैकत के ओपर होटलों के ओपर जो फुटपाथ के ओपर बेटके अमालिश कर रहे होते हैं जी बिल्कुल यह बाद आपने लेना चाह रहे हैं लोगों को तो दिखे बेसिक्री मेरे इंडाइटी शेन हो और उसके इलावा मैं एक ओपिर वाइडो थेरिपिस्टों इस लाइक फुजिकल थेरिपी लेकिन ये चैनली बहुत परानी चैनली एंचे हैं मेडिकल सिस्टम है चाहिना का जिसने मैं ये डिसकोबरी करी है और वो ये कि नशे और रगे आट्वी चैकलरी इन सब का एक नए तरीके से चीजमेंट करती हैं जो कि आप बहुत ही कह रहे हैं कि हम जो ये कराते हैं मालिशी और जिवतार पगरा जिस कभी-कभी एक मालिश के तो आपका सही है थिलिए लेकिन आपके सार्कुलिशन को बढ़ाता है लेकिन ये जिस तरह से होता है ये चीज सही है वरनम मैं नहीं को पिर अननर अंदर का ऑस्जियन की प्रॉब्लम है जो हमारे मसल की प्राद्द्द्द्द्द्द्द्द्ध पाइन marcinaon की दो तो तो त कि हमें खाने पीने का जो खुराब का टाइम है यह मैं आपको बताऊंगे और आप लोग अगरी बात बहुत से सुनें और समझें बहुत आथान चीज़ है इसलिए लोग आथान को आज़ने समझते नहीं है बगएर मेडिशन के लोग अपने आपको नहीं समझते के वो प्रूच के लोग आपको यूजलाइज करती है आपकी बॉडी चैनलर हर वो नशीज़ें जो है ना जो आपको अपको अलज़िक बनाती है ठीक है और हम लोग सुबानाज सहीं है ज़ते हैं पिलकल मैं सोचाता है और चाम कर खाना है नहीं हम रात को दस बच्वाटे की बा कोई चीज़ के लेने की ज़रूरत नहीं है सब करती है उनको फैसिलिटेट करती है सपोर्ट करती है एजुकेशन सिस्टम आप जाते हैं कि अच्छा हो बच्चों की तरभियत तालीम अच्छी हो वें पिर इतना हेटिक स्कैजूल और इन सब कामों के लिए किस तरह आप मै करती है कैसे टाइम निकालती है और आपका बैसक विजन क्या है इसे तो देखिए कि हम मैं इस चीज़ को लेके चलती हूं कि बच्चा जब तक और तक और जहें जितनी भी प्रोफेर्शनल हो जाए कुछी लेकि इसको अपना घट पहले दिखना होता है इसे जो है वो आप कि जब बच्चे आपके जब तक आपके बच्चों को आप नहीं लुक आफ्टर कर सकतें आप उनके कैरियर को नहीं बना सकतें और उसके साथ बच्चों को देखना बच्चों की तालीम पर पहले फोकस करें उसके बाद से बच्चों की तर्वियत को देखें उसके बाद प तो अगर इस बात का अंगाजा हो जाए तो इसमें बाप का बहुत बड़ा हात होता है वो और अवरत को हर तदहा से मकाम देता है हर तरह कि उसके साथ चलता है लेकिन और वच्छे को अपने बच्छों को इन कामों की वज़ा से जब धर मैं जो इन फैमिली तास ही रहे हैं य हैं आजकल इससे बहुत जादा इनेक्टर्स वगदा दे रहे हो कि हम लोग अपने बच्छों का मोगर्स का प्रिश करना है वो क्यों चले जाते हैं द्रस की तरफ तरफ है हमारा तदिकार चाहि लिए है अगर हम अपने बच्छों को उनकी साइटी साथ से उनको उनको दुनिया में हैं तो बच्छों का हमें दूसरे तरीके से मार्पी जब रस्ती और यह सब चीजे ना करें कि अपने बच्छों को बहुत ही प्यार के साथ उनकी हर चीज़ी मालुमाद रखें यगिना और बच्छों कुछ कर दिया है तो आप उस तरह से भी कुछ करें कि वह बहुत शुक्रीया मेडम जी पूरी जा पूरी फैमिली राइटर वहे तकरीबन साहिब किताब बन रुटकी सक्ष्यता है तो मेरा मज़कुल तो माम जबर दस फैमिली मेडम जी आए मेरा बहुत शुक्रीया आप ने टाइम दिया प्रोगम में आप शामिल हूं भाद अच